हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे chapter number 11 enhancement in food production. अब तक हमने चैप्टर नंबर फर्स्ट से चैप्टर नंबर 10 तक पीवाईक्यू जो क्वेश्चंस है वो डिस्कस कर लिए हैं। आज के वीडियो में देखेंगे चैप्टर नंबर 11 के पीवाईक्यू वीडियोस। मतलब ये जो चैप्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इसके ऊपर अब तक कैसे सवाल बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं फ्रॉम 2000 टू 2022 एग्जामिनेशन, तो वो सब कुछ हम डिस्कस कर रहे होंगे। उसके साथ ही साथ पहले हम एमसीक्यू को देखेंगे कि एमसीक्यू कैसे इस चैप्टर के ऊपर पूछे गए हैं। उसके बाद हम थ्योरेटिकल क्वेश्चंस की तरफ बढ़ेंगे ताकि एक आपको अंदाज़ा लग जाए कि कैसे टाइप के सवाल एग्जाम में पूछे जाते हैं और कैसे हम उसको टैकल कर पाएंगे, ठीक है। और एक आपको बताऊंगा कि स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए चैप्टर के ऊपर आपकी। So without wasting your time let start the video. सबसे पहला जो एमसीक्यू है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, वो हम देखेंगे, जो कि है a wheat variety resistant to the heel blunt disease is. अब देखो व्हीट की अलग अलग वैरायटीज होती है। पहला चैप्टर का नाम क्या है हमारा, enhancement in food production. Means ये चैप्टर में जब जो भी आपको सब कुछ जो होगा वो होगा फूड प्रोडक्शन के बारे में। फूड हम कैसे प्रोडक्ट कर सकते हैं, प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इसके अंदर व्हीट भी आ गया, राइस भी आ गया, उसके अंदर बाकी और बहुत सारे हनी है। तो अलग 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 आपको यहाँ पे मीट प्रोड्यूस कैसे करते हैं, एग प्रोड्यूस कैसे करते हैं, मिल्क कैसे प्रोड्यूस करते हैं, तो अलग अलग चीज़ें इस चैप्टर के अंदर है। तो पहला जो है वो व्हीट के वैरायटी के ऊपर है कि कौन सी वैरायटी व्हीट की जो हील ब्लंट है ये डिसीज़ को रेजिस्ट करती है। तो इसका जो आंसर है वो इसका आंसर है हिमगिरी। कौन सी? हिमगिरी। और आप उसको कैसे ध्यान में रख सकते हो, देखो हिमगिरी का जो यच है वो स्टार्ट होता है और यहाँ पे हील ब्लंट ये डिसीज़ का यच स्टार्ट स्टार्टिंग लेटर क्या है, यच है, इसका भी यच है। तो इससे आप ध्यान में रख सकते हो व्हीट वैरायटी जो होती है रजिस्ट होती है, जो हील ब्लंट डिसीज़ को रजिस्ट करती है, मतलब डिसीज़ होने नहीं देती, वो होती है हिमगिरी। 2013 को सवाल आया था। दूसरा सवाल, the good milk producer in Indian buffalo are. अब नीचे में आपको इंडियन बफेलो ढूंढना है जो कि मिल्क को अच्छा प्रोड्यूस करती है। तो इसका आंसर है ए, नागपुरी, मुर्रा और सूरती। ये तीनों भी, ये जो ग्रुप है तीनों का, ये इंडियन बफेलो का है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 2013 को आया था। नेक्स्ट में थर्ड क्वेश्चन है, during biogas production micro organism use to bring about the anaerobic digestion. अब माइक्रोब्स के अंदर आपको पता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब माइक्रोब्स, और बायोगैस प्रोडक्शन के अंदर आपको पता है मीथेन प्रोड्यूस किया जाता है, तो वो काउडंग से प्रोड्यूस किया जाता है। तो उसके अंदर जो अनएरोबिक डाइजेशन एक स्टेप होता है, वो स्टेप के अंदर कौन सा बैक्टीरिया मदद करता है, तो इसका आंसर है सी, मिथेनोकोकस। ये ध्यान में रखना, बायोगैस के अंदर क्या बनता है, मीथेन बनता है। तो अनएरोबिक डाइजेशन में, ठीक है, मीथेन बनाना है तो हमको मिथेनोकोकस बैक्टीरिया यूज करना पड़ता है। 2013 को सवाल आया था। नेक्स्ट में क्वेश्चन नंबर 4 है, Rhizobium phaseoli fixes atmospheric nitrogen symbiotically. अब राइजोबियम फैसियोला ये क्या है, ये नाइट्रोजन फिक्सेशन बैक्टीरिया। अब वो फिक्स करता है एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को, क्योंकि कैसा होता है कि जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है वो प्लांट डायरेक्टली उसको कंज्यूम नहीं करते, उसका फिक्सेशन करना पड़ता है। तो ये जो एनिमल है या फिर ये माइक्रोब्स है वो बीन के अंदर जो है वो नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। 2013 को सवाल आया था। नेक्स्ट में क्वेश्चन नंबर है 5, The micro organism used in the production of acetic acid. Acetic acid को बनाने के लिए नीचे में कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म यूज हो, होता है, तो इसके लिए आपको जो चार्ट्स है वो याद करने पड़ेंगे कि कैसे ऑर्गेनिक एसिड प्रोड्यूस करते हैं हम, विटामिन प्रोड्यूस करते हैं, एंटीबायोटिक प्रोड्यूस करते हैं, तो उसके अंदर माइक्रोब्स कौन से यूज़ होते हैं, तो वो चार्ट आपको डायरेक्टली याद करने हैं। वो तो बोर्ड में आपको इंपॉर्टेंट है ही है, उसके साथ ही साथ MHT-CET में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो इसका जो आंसर है वो है एसिटो, यहाँ पर एस्परगिलस नाइगर। ओके, ये इसका आंसर क्या होगा, एस्परगिलस नाइगर, ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट में छः नंबर का सवाल है, dead and dried cell mass of microbes. Microbes का डेड ड्राइड सेल का मास और जिसके अंदर न्यूट्रिटिव वैल्यू होती है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं सिंगल सेल प्रोटीन। ये देखो S C P single cell protein कहते हैं। 2014 को सवाल आया था। नेक्स्ट में सात नंबर का question, wheat variety of Atlas 66। अब ये व्हीट की एक वैरायटी है एटलास 66 उसका नाम है। इसके अंदर किसकी क्वालिटी ज़्यादा होती है, high protein, high carbohydrate, high fats, high vitamin. तो इसका आंसर है हाई प्रोटीन। अक्टूबर 2014 को क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट में इरिथ्रोमाइसिन इज ऑब्टेन फ्रॉम। अब इरिथ्रोमाइसिन क्या है, एक एंटीबायोटिक है, वो किससे नीचे वाले कौन से माइक्रोब से वो ऑब्टेन होती है, ये आपको बताना है, ठीक है। सो जो इरिथ्रोमाइसिन है ये जो है वो ऑब्टेन होती है स्टेप्टोमाइसिस इरेथ्रस से, ठीक है, ये ध्यान में रखना। ये 2014 को सवाल आया था। जो 9 नंबर का यहाँ पे सवाल आपको दिख रहा है वो है in blank space superior male of one breed and mate with the superior female of another breed. मतलब दो ब्रीड है, एक ब्रीड का मेल दूसरे ब्रीड का फीमेल, तो हमने उसको क्रॉस किया, उसका मेट किया। मेट मतलब क्या, वो क्लोज कॉन्टैक्ट में है, तो फिर उसको हम क्या कहते हैं, तो इसका जो आंसर है वो है इन ब्रीडिंग। उसको क्या कहा जाता है, इन ब्रीडिंग कहा जाता है। ये 2015 को सवाल आया था। नेक्स्ट में 10 नंबर का, Trichoderma koningii is the source of. अब ये जो है ये ट्राइकोडर्मा कोनिगी, इससे एक एंजाइम मिलता है और ये एक माइक्रोब्स है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। तो कौन सा एंजाइम मिलता है, तो उसका नाम है लिपेज। तो लिपेज नाम का एंजाइम हमें ट्राइकोडर्मा कोनिगी इस माइक्रो ऑर्गेनिज्म से मिलता है। तो उसके लिए आपको जो चार्ट्स है वो याद करने पड़ेंगे, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट में 11 नंबर का question, mating of two closely related individuals within the same breed. Same breed में अगर दो इंडिविजुअल्स की मेटिंग हुई मेल फीमेल की, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं यहाँ पे आउट ब्रीडिंग, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना, आउट ब्रीडिंग। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं, alcoholic fermentation is brought about by. जो अल्कोहलिक फर्मेंटेशन है वो कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होता है, तो उसका आंसर है साइक्रोमाइसिस बी, ठीक है, 2016 के अंदर ये सवाल पूछा गया था। 13 नंबर का जो एमसीक्यू है वो है इन ब्रासिस्का।
Okay, variety is the resisted to the aphids. Aphids क्या है? छोटे छोटे इंसेक्ट्स हैं जिसको रेजिस्ट करता है। तो वो ब्रासिस्का की कौन सी वैरायटी है? तो वो ब्रासिस्का की है पूसा सावनी, ये वैरायटी एफिड्स को रेजिस्ट करती है। मार्च 2017 को सवाल आया था। नेक्स्ट में 14 नंबर का सवाल, the antibiotic chloromycetin is obtain from. अब ये एंटीबायोटिक जो क्लोरोमाइसिटिन है वो कौन से माइक्रोब से ऑब्टेन होती है? तो इसका जो आंसर है वो है स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनिजुलाई, ठीक है। तो ये इसका क्या है आंसर है। नेक्स्ट में जो हमारा क्वेश्चन नंबर 15 है वो है the microbial source of vinegar. तो विनेगर जो है वो किससे मिलता है? तो इसका जो माइक्रोबियल सोर्स है वो है एसिडोबैक्टर एसिड, ठीक है। ये जुलाई 2017 को सवाल पूछा गया था। Then brown rust of wheat is cause by. अब ब्राउन रस्ट क्या एक डिसीज है जो वीट के अंदर होता है, गेहूं के अंदर होता है, वो कौन किससे कॉज होता है? वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई और एफिड्स। इसका आंसर है फंजाई। 2018 को सवाल आया था। 17 नंबर का सवाल, blank space is an exotic breed. अब दो टाइप के ब्रीड होते हैं काउ के, एक एक्सोटिक एक एंडोटिक। एंडोटिक मतलब हमारे इंडिया के अंदर के एंडोटिक और बाहर के, इंडिया के बाहर के एक्सोटिक। तो ये आप ध्यान में रखना। तो एक्सोटिक में कौन सी है? तो सीर जो है यहाँ पे देखो आप, गीर, साहिवाल और सिंधी, ये हमारे इंडिया के हैं। जो जर्सी है वो है एक्सोटिक ब्रीड। तो option number D is the correct answer. 2018 को सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट में 18 नंबर का सवाल, identify free living bacterial biofertilizer. Free living bacterial biofertilizer कौन सा है वो आपको आइडेंटिफाई करना है। तो इसका जो आंसर है azotobacter. Okay, option number B is the correct answer. ये जुलाई 2018 को सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट में अब देखते हैं यहाँ पे प्लांट ब्रीडिंग के ऊपर सवाल पूछे गए वो, ठीक है। अब थ्योरेटिकल सवाल देखते हैं कि कैसे पूछे गए थे। पहला देखो, okay, give application of mutation breeding. अब म्यूटेशन ब्रीडिंग का एप्लीकेशन आपको बताना है। देखो एक प्लांट ब्रीडिंग होता है जिसके अंदर हम प्लांट क्रॉस करके एक नए वैरायटी बनाती है जिसको हम प्लांट ब्रीडिंग कहते हैं। और म्यूटेशन ब्रीडिंग के अंदर हम क्या कहते हैं, जो पुरानी वैरायटी है उसके जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर चेंज लाते हैं जिसको हम म्यूटेशन ब्रीडिंग कहते हैं, और तब जाके फिर एक नई वैरायटी बनती है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना। तो वो म्यूटेशन वैरायटी या फिर म्यूटेशन ब्रीडिंग के बारे में आपको बोला गया है, ये 2013 को सवाल आया था। नेक्स्ट में name the high yielding semi dwarf varieties of wheat. Wheat की ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन देने वाली वैरायटी कौन सी है उसके नाम बताओ। And selected and introduce in India in 1963, जो 1963 के अंदर सिलेक्टेड होते, इंट्रोड्यूस हुए थे इंडिया के अंदर। नेक्स्ट में है question number 3, write a note on mutational breeding. Same, what is emasculation. Emasculation मतलब क्या होता है कि इसके अंदर जो फ्लावर है, जो बाइसेक्सुअल फ्लावर, इसके अंदर मेल पार्ट भी प्रेजेंट है, फीमेल पार्ट भी प्रेजेंट है। जो फीमेल पार्ट है वो कौन सा है, स्टिग्मा स्टाइल ओवरी, जिसको हम क्या कहते हैं गाइनोशियम। और जो मेल पार्ट होता है वो होता है यहाँ पे एंथर और फिलामेंट, जिसको हम स्टेमन कहते हैं, तो स्टेमन को रिमूव करना मतलब एक बाइसेक्सुअल फ्लावर को यूनिसेक्सुअल बनाना, जिसके अंदर से मेल पार्ट को रिमूव करना, उसको हम इमेस्कुलेशन कहते हैं। ये जुलाई 2016 को सवाल पूछा गया था। नेक्स्ट में give the names of the two insect resistant crop varieties. अब जो इंसेक्ट को रेजिस्ट करते हैं ऐसे दो क्रॉप वैरायटी के नाम आपको बताने हैं। ये जो सवाल है ये मुझे लगता है एक मार्क के लिए आया था। नेक्स्ट में डिफाइन म्यूटेशन ब्रीडिंग क्या होता है, डिफाइन करना है, ये एक दो मार्क के लिए पूछा था। नेक्स्ट में seven, what is a green revolution, give any two examples each of the improve varieties of wheat and rice. Green revolution के बारे में आपको बताना है, ठीक है, ये ध्यान में रखना। ग्रीन रिवॉल्यूशन ये 2020 के अंदर आया था। अब टिश्यू कल्चर के ऊपर कैसे सवाल अब तक पूछे गए वो हम देखते हैं। टिश्यू कल्चर के अंदर पहला सवाल, explain how suspension culture is prepare from the callus. अब टिश्यू कल्चर के अंदर जो कैलस होता है आपको पता है, जो कि अनऑर्गेनाइज मास होता है सेल का, उससे सस्पेंशन कैसे कल्चर करते हैं वहाँ पे, कैसे उससे प्लांटलेट बनाए जाते हैं, 2013 में आया था सवाल। Describe any two application of tissue culture. Tissue culture के फायदे क्या है, जो कम समय के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट प्रोड्यूस कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो प्लांट प्रोड्यूस होते हैं वो एक स्मॉल जगह से हम कर सकते हैं काम, तो ये दो उसके एप्लीकेशन हो गए, ये 2014 के अंदर आया था। What is tissue culture, describe the methodology of tissue culture. अब ये देखो, ये सवाल जो मुझे लगता है तीन मार्क या फिर चार मार्क के लिए पूछा गया, मतलब बड़ा बड़ा वाला सवाल। टिश्यू कल्चर क्या है और उसके स्टेप्स कौन से हैं, ये सवाल आया था 2015 के अंदर। तो फोर्थ नंबर का सवाल, explain the micro propagation and the somatic hybridization. Micro propagation क्या है और सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन क्या है, ये आपको बताना है। ये 2016 में आया था। माइक्रो प्रोपेगेशन मतलब ही टिश्यू कल्चर, कम समय के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट को प्रोड्यूस करना। फिफ्थ नंबर का, describe different steps involve in the tissue culture technique, ये स्टेप्स आपको पूछे गए 2018 के अंदर। एप्लीकेशन ऑफ टिश्यू कल्चर पूछा गया आपको 2018 के अंदर। Then give an account of various steps involve in the tissue culture 2019 के अंदर। मतलब स्टेप्स स्टेप्स स्टेप्स, ये टिश्यू कल्चर के अंदर 19 18 18 को सवाल पूछा गया था, 20 में सवाल नहीं आया है, 21 में नहीं, 22 में नहीं आया, तो मतलब 2023 में इसके आने के चांसेस है। नेक्स्ट में 11.4 single cell protein S C P। अब सिंगल सेल प्रोटीन की अगर बात करेंगे तो उसकी एडवांटेज के बारे में एक सवाल आया था 2013 के अंदर। अब बायोफोर्टिफिकेशन के ऊपर आया था, what is biofortification, मार्च 2019 में। बायोफोर्टिफिकेशन मतलब जिस प्रोसेस के अंदर हम फूड की न्यूट्रिशनल वैल्यू को इंक्रीज करते हैं उसको हम कहते हैं बायोफोर्टिफिकेशन, तो उसके ऊपर सवाल आया था। ओके, ये सवाल ऐसा एक मार्क या फिर दो मार्क के लिए पूछा जाता है, ये बड़ा वाला सवाल नहीं होता है। अब एनिमल हस्बेंड्री में, जैसे एनिमल हस्बेंड्री में आपको पोल्ट्री है, फार्म मैनेजमेंट है, एपीकल्चर है, बी कल्चर है, ठीक है, उसके बाद आपको क्या है, डेयरी है, ठीक है, तो ये अलग अलग आपको एनिमल हस्बेंड्री में आपको चीज़ें होती है जो एक्सप्लेन करी है चैप्टर नंबर 11 में। तो इसके ऊपर देखो, what is the major achievement in animal breeding, animal breeding में मेजर अचीवमेंट क्या है। Name the viral disease in poultry farm animal. अब देखो ये पोल्ट्री के अंदर आपको डिसीज जो बताने हैं कि पोल्ट्री एनिमल में कौन से वायरल डिसीज होते हैं। नेक्स्ट में अगर देखेंगे तो यहाँ पे है Explain the technique of multiple ovulation embryo transfer in the animal breeding. अब multiple okay ovulation embryo transfer, ये जो टेक्निक है एम ओ ई टी, ये होती है काऊ के अंदर होती है, शीप के अंदर हो सकती है। तो वहाँ पे हम क्या करते हैं कि एक अगर कोई काऊ है, ओके, तो उसको किसी मेल के साथ हम मतलब मेल मतलब मेल काऊ के अंदर उनको बुल के साथ हम क्या कर सकते हैं, क्रॉस कर सकते हैं, और उससे जो एम्ब्रियो बनता है उस एम्ब्रियो को तैयार होने में बहुत ज़्यादा समय लगेगा। तो जो मेल काऊ हमने यूज़ किया है, तो जो फीमेल काऊ है उसके वो प्रेग्नेंट रहेगी, तो फीमेल काऊ को बहुत ज़्यादा समय लगेगा, वो रेडी नहीं होगी फॉर नेक्स्ट ओके मेट के लिए, मेटिंग के लिए। तो इसलिए हम क्या करते हैं, तो जो यहाँ पे एम्ब्रियो तैयार हो गया तो उसको हम एम्ब्रियो को बाहर निकाल लेते हैं और दूसरी एक आधी काऊ के बॉडी के अंदर डाल देते हैं उसको बड़ा होने के लिए। मतलब कि जो हमारी मेन काऊ है वो अगेन रेडी हो जाती है फॉर नेक्स्ट क्रॉस। तो इसलिए आप ध्यान में रखना वो होता है M O E T. Fourth, name the type of animal breeding carried out to produce a mule. अब म्यूल के अंदर कौन सी एनिमल ब्रीडिंग यूज़ करते हैं, वो उसको हम यूज़ करते हैं इंट्रा स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन। म्यूल ये जो है वो हॉर्स और डोंकी से बना हुआ है। हॉर्स एक स्पेसीज है, डोंकी एक स्पेसीज है, दोनों को हमने क्रॉस किया तो म्यूल बन गया। तो ये इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन के अंदर यूज़ होता है। 2014 के अंदर सवाल पूछा गया था। पांचवा नंबर का, give two varieties of silk which are consider as the inferior quality. अब सिल्क के अंदर बहुत सारे सिल्क होते हैं, जिसके अंदर सबसे जो प्योरेस्ट सिल्क होता है वो होता है सीलैक। अब यहाँ पे आपको पूछा गया है कि इन्फीरियर क्वालिटी मतलब थोड़ी हल्की क्वालिटी के दो सिल्क के नाम आपको बताने हैं। देन नेक्स्ट में छः नंबर का, give the economic importance of apiculture. Apiculture का क्या इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस है, कैसे वो इकोनॉमी में मदद करता है। नेक्स्ट में सात नंबर का, mention two methods of use in prevent okay spoilage of fish. जो फिश है उसका स्पॉइलेज हम कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, उसके दो मेथड आपको बताने हैं। उसके बाद जो आठवां नंबर का सवाल है ये आपको डेयरी के ऊपर पूछा गया है। नौवां नंबर का सवाल आपको एपीकल्चर के ऊपर पूछा गया है कि यहाँ पे कॉमन नेम उसका पूछा गया है एक मार्क के लिए, एपिस डॉर्साटा का कॉमन नेम, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो इंटीरियर वेटरनरी डॉक्टर है to dairy farm and mandatory visit mandatory क्यों है उसके रीज़न आपको बताने हैं। 2016 के अंदर सवाल आया था। नेक्स्ट में चैप्टर नंबर 11 से 10 नंबर का सवाल, name the species use in sericulture, कौन सी स्पेसीज यूज हो जाती है, उसके लाइफ साइकिल के बारे में आपको बताया गया है, लैक कल्चर के बारे में, उसके बाद importance of economic importance of lac. मतलब कि अगर आप देखोगे कि ये जो अपना एनिमल हस्बेंडरी है उसके ऊपर बहुत सारे सवाल, मतलब नियर अबाउट यहाँ पे 17 सवाल है, 17 सवाल यहाँ पे पूछे गए हैं एनिमल हस्बेंडरी के अंदर। तो एक ध्यान में रखना कि एनिमल हस्बेंडरी के ऊपर किसी भी एक मैनेजमेंट के ऊपर, फार्म मैनेजमेंट के ऊपर आपको सवाल आएगा। वो हो सकता है पोल्ट्री, वो हो सकता है एपीकल्चर, हो सकता है सेरीकल्चर, हो सकता है डेयरी, तो ये किसी के ऊपर भी आ सकता है। ओके, फिशरी भी हो सकता है। तो आपको हर एक जो फार्म मैनेजमेंट है या फिर एनिमल हस्बेंड्री, उसके हर एक स्टेप के बारे में, हर एक मेथड स्टेप के बारे में आपको पता होना चाहिए कि डेयरी में क्या क्या होना करना पड़ता है, एपीकल्चर में क्या क्या करना पड़ता है, सेरीकल्चर में क्या क्या करना पड़ता है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, वो सारी चीज़ें अगर आप करोगे तो डेफिनेटली एक दो सवाल आपको हंड्रेड परसेंट उसके ऊपर आएंगे। ठीक है, उसी तरीके से यहाँ पे देखो, ये फिशरी के ऊपर सवाल पूछा गया था दो हज़ार अठारह, सोलह, चौदह और नौ में। ये दो हज़ार अठारह में सवाल पूछा गया था पोल्ट्री के ऊपर, दो हज़ार उन्नीस में सवाल पूछा गया था एपीकल्चर के ऊपर, दो हज़ार उन्नीस में अगेन सवाल आया था एपीकल्चर, दो हज़ार बीस में आया था डेयरी के ऊपर। ठीक है, तो दो हज़ार तेईस में किस, किसके ऊपर आएगा थोड़ा अंदाज़ा लगा, आपको समझ में आ जाएगा। माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, अब इसके ऊपर सवाल देखो, जैसे edible varieties of mushroom, mushroom के दो इडिबल वैरायटीज़ आपको बताने हैं। ठीक है, और गिव इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस, मशरूम का क्या न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ उसके अंदर होती है वो बतानी है। Name any two examples of edible mushroom. उसके बाद जो थर्ड नंबर का सवाल है वो है give the examples of non edible और पॉइजनस मशरूम्स स्टडीड बाय यू. ठीक है, तो ये सत्रह के अंदर, ये आउट ऑफ सिलेबस सवाल है, ठीक है, ये ध्यान में रखना। उसके बाद दो हज़ार चौदह में जो सवाल आया था वो था from which microbial source can pectinase obtain. Pectinase क्या होता है? ये एक एंजाइम है जो कौन से माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ऑब्टेन होता है, तो उसके लिए आपको चार्ट्स याद करने पड़ते हैं। ओके, उसी तरीके से सवाल from micro organism vinegar is obtain, कौन से माइक्रो से विनेगर ऑब्टेन हुआ है। ठीक है, उसके बाद what is gibberellin, gibberellin क्या है उसके एप्लीकेशन बताओ, दो हज़ार चौदह के अंदर सवाल। ओके, उसके बाद ट्यूबुलर टॉवर फर्मेंटर, ओके, उसकी डायग्राम आपको निकालनी है दो हज़ार पंद्रह के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो इन्वर्टेज है उसका है साइक्रोमाइसिस सर्विसी, जो लिपेज है उसका है राइजोपस स्पेसिस, जो सेलुलोज है उसका है ट्राइकोडर्मा कोनिगी, और जो पेक्टिनेज है उसका है स्क्लेरोटिना लिबर्टाइन। ठीक है, तो ये आप यहाँ पे ध्यान में रख सकते हो। नेक्स्ट में अगर आप ये दूसरा चार्ट देखोगे, आप यहाँ पे देख सकते हो, ये आया था दो हज़ार बाईस के अंदर। यहाँ पे आपको देखो क्लोरोमाइसेटिन एंटीबायोटिक और उसके माइक्रोबियल सोर्स आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो क्लोरोमाइसेटिन है वो क्लोरोमाइसेटिन स्ट्रेप्टोमाइसिस वेनेजुनाई, ये माइक्रोबियल सोर्सेस से बनता है। इरिथ्रोमाइसिन जो है वो स्ट्रेप्टोमाइसिस इरिथ्रोस से बनता है। उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है वो होता है स्ट्रेप्टोमाइसिस ग्रीसियस के अंदर, और जो टेरामाइसिन है वो जो बनता है वो स्ट्रेप्टोमाइसिस ऑरिफेसिन से बनता है। ठीक है, तो ये आप ध्यान में रख सकते हो आसानी से। नेक्स्ट में आपका विटामिन का देखो चार्ट, जो चार्ट्स है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको सीईटी के अंदर तो इंपॉर्टेंट है ही है, उसके साथ ही साथ बोर्ड के अंदर भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट सवाल आपको कुछ ना कुछ तो पूछे जाएंगे। और विटामिन के अंदर आपको पूछा गया है। ठीक है, अब यहाँ पे विटामिन जो बी ट्वेल्व है उसका सबसे पहला यहाँ पे होगा न्यूरोस्पोरा गॉसिपी। फ्यूमेरिक एसिड का होगा यहाँ पे Aspergillus niger. Vitamin B twelve का होगा सुडोमोनास डेनेट्रिफिकन्स। उसके बाद यहाँ पे जो लिपेज होगा उसका होगा कैंडिडा लिपोलेटिका। उसके बाद सेलुलोज जो होगा उसका होगा ट्राइकोडर्मा कोनिगी, और जो सिट्रिक एसिड होगा उसका होगा राइजोपस अरिजस। तो ये आपको यहाँ पे मिक्स दिए गए हैं, कुछ विटामिन कुछ एंजाइम्स, तो यहाँ पे मिक्स ये दिए गए हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान में रखना, ये ऐसा चार्ट आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट में अगर देखेंगे माइक्रोब्स इन स्वेज ट्रीटमेंट, अब ये यहाँ से एक थोड़ा अलग पोर्शन स्टार्ट होता है जो कि है microbes in role of sewage treatment. अब स्वेज ट्रीटमेंट के अंदर जो गंदा पानी होता है, ड्रेनेज वाटर होता है, जो मटेरियल होता है उसको कैसे प्योर किया जाता है उसको हम स्वेज ट्रीटमेंट कहते हैं। उसके अंदर कैसे माइक्रोब्स अपना रोल प्ले करते हैं तो वो आपको बताना है थ्री स्टेप के अंदर। जैसा पहली स्टेप होती है इसके अंदर प्राइमरी ट्रीटमेंट ऑफ स्वेज, उसके अंदर और डिटेल में क्या करा जाता है प्राइमरी ट्रीटमेंट के अंदर। देन उसके बाद secondary treatment, tertiary treatment. Okay, microbes in energy product generation, कैसे जनरेशन करते हैं एनर्जी, कैसे वो मीथेन बनाते हैं फ्रॉम द बायो, यहाँ पे काउ डंग वो सारा जो मटेरियल है उससे क्या बनाते हैं मीथेन, मतलब एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। तो कैसे करते हैं स्टेप बताने हैं। एडवांटेज ऑफ बायोगैस 2017 को सवाल आया था, और बायोगैस प्रोडक्शन ब्रीफ में लिखना है वो 2018, 17 और 16 में पूछा गया था, मतलब उसके बाद से पूछा नहीं गया, तो इस साल आने के चांसेस हो सकते हैं। नेक्स्ट में role of microbes as a bio controller agent. Bio controller मतलब जैसे हमारे जो खेत होते हैं उसके अंदर अनवांटेड प्लांट्स आते हैं तो उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए हम केमिकल यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम जो अनवांटेड प्लांट्स है वो भी वो भी क्या है, एक ऑर्गेनिज्म है, और उसको ख़त्म करने के लिए अगर हमने दूसरा ऑर्गेनिज्म यूज़ किया तो उसको हम कहते हैं बायो कंट्रोलर। क्या कहते हैं, बायो कंट्रोलर। तो यहाँ पे सिमिलरली वैसा ही चीज़ होता है। उसके बाद माइ माइको हर्बिसाइड किसे हम कहते हैं, ठीक है, तो वो आपको बताना है। उसके बाद give two examples of microbial pesticide with their host. अब माइक्रोबियल पेस्टिसाइड ऐसे माइक्रोब्स है जो पेस्टिसाइड का काम करते हैं। पेस्ट मतलब होते हैं आपको पता है कीड़े जो कि खेत में होता है, तो पेस्ट को किल करने के लिए माइक्रोब्स हम यूज़ करते हैं, तो वो आपको बताने उसके दो example. Role of microbes as a bio fertiliser, ये 2000 ऊपर का 2018 को सवाल पूछा गया था। अब role of microbes as a bio fertiliser, कैसे वो रोल प्ले करते हैं माइक्रोब्स, इसके अंदर साइनोबैक्टीरिया 2009 के ऊपर अंदर सवाल आया था साइनोबैक्टीरिया के ऊपर। उसके बाद ये देखो साइनोबैक्टीरिया 2014 के अंदर क्वेश्चन आया था। अब वीएम, ठीक है, तो ये वेसिकुलर अर्बुस्कुलर माइकोर्जी ये 2015 के ऊपर सवाल आया था। उसके बाद वीएम 2016 में भी आया था। उसके बाद यहाँ पे हेट्रोसिस्ट ये 2017 में आया था। Define bio fertiliser, give two types of fungal bio fertiliser, ये 2019 में और 2022 में साइनोबैक्टीरिया के ऊपर आया था। मतलब इस साल साइनोबैक्टीरिया के ऊपर आने के सवाल चांसेस बहुत कम है, तो इस साल जो आपको सवाल आ सकते हैं वो वीएएम के ऊपर पूछ सकते हैं।
या फिर आपको जो है वो यहाँ पे बायो फर्टिलाइजर्स आपको पूछा जा सकता है। अब ये जो ये जो सवाल है सोलह, ये छः नंबर का, what what are bio fertilizer, explain them with the suitable examples. अब ये मिनिमम मुझे लगता है दो या तीन मार्क का सवाल होगा, मैक्सिमम दो मार्क का ही हो सकता है। बायो फर्टिलाइजर क्या है वो बताओ, उसके सूटेबल एग्जाम्पल्स दो, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है, आप यहाँ पे देख सकते हो साइनोबैक्टीरिया के ऊपर मुझे तो लगता है वी ए एम जो है उसके ऊपर सवाल आ सकता है, या फिर सिम्बायोटिक नाइट्रोजन फिक्सेशन उसके ऊपर भी सवाल आ सकता है, ठीक है। सो ये आप ध्यान में रखना इस चैप्टर के अंदर, चैप्टर नंबर इलेवन। इस चैप्टर के अंदर जो चार्ट्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, चार्ट्स के बारे में थोड़ा ध्यान देना चार्ट के ऊपर। और उसके बाद यहाँ पे जो इधर का है प्लांट ब्रीडिंग के ऊपर थोड़ा ध्यान दो, देन उसके बाद जो एनिमल हस्बेंडरी उसके ऊपर ध्यान दो। ये दो तीन चीज़ें अगर आपने की तो मुझे लगता है कि आप मैक्सिमम मार्क्स जो इसके अंदर कवर कर पाओगे, ठीक है। तो इसके साथ ही साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.